दोस्तों, इस video में हम लोग बात करने वाले हैं credit card for beginners के बारे में। That means कि अगर आपको लगता है कि अब आप credit card यूज़ कर सकते हैं या फिर आप फर्स्ट टाइम credit card के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये video आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, जब लोग फर्स्ट टाइम credit card के लिए अप्लाई करते हैं तो रैंडमली किसी भी credit card के लिए अप्लाई कर देते हैं और मोस्ट ऑफ the time उनका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है और उनका credit स्कोर शुरू होने से पहले ही ख़राब होने लगता है। लेकिन आपके लिए घबराने की बात नहीं है, क्योंकि इस video में मैं आपको one of the best credit card for beginner बताने वाला हूँ, जिसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ना तो ज्वाइनिंग फ़ी है, ना ही annual फ़ी है और बहुत ही ईजी अप्रूवल भी है। यानी कि फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं तो आपको जल्दी अप्रूवल भी मिल जाएगा और इसके साथ साथ बहुत सारे डिस्काउंट ऑफर ये credit card प्रोवाइड करवाता है, जो एक beginner के लिए सफिशियंट है। तो चलिए जानते हैं कौन सा है वो credit card, कैसे करना है अप्लाई और किसकी क्या है एलिजिबिलिटी, सब कुछ हम लोग जानेंगे इस video में, तो बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, मैं जिस credit card के बारे में बात करने वाला हूँ उस credit card का नाम है IndusInd platinum credit card. तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये credit card हमें क्यों लेना चाहिए, आखिर इस credit card beginner के लिए ये credit card कैसे बेटर है। तो सबसे पहले मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि इसका ना तो कोई ज्वाइनिंग फ़ी है, ना ही annual फ़ी है। इसके साथ साथ आपको मिलता है 1.5 reward point on spend R S one R S one hundred fifty, यानी वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आप स्पेंड करते हो तो आपको 1.5 रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है और एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू 0.65 है, यानी कि पैंसठ पैसे एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू होती है। इसके साथ साथ आपको मिलता है 1% fuel waiver on all petrol pump across India, यानी India में कहीं पर भी आप किसी भी पेट्रोल पंप पे आप इस कार्ड को यूज़ करते हो तो 1% फ्यूल वेवर आपको मिलता है। इसके साथ साथ आपको मिलता है travel insurance, air accident insurance, जिसकी कवरेज होती है लगभग 25 लाख, मतलब अप टू 25 लाख। अब बात करते हैं डिस्काउंट्स की, यानी कि हमें कब और कैसे डिस्काउंट मिलेगा और उसके क्या क्या एडवांटेज है। तो अगर आप अजियो पे अप टू 2000 यानी कि 2000 के लगभग आप शॉपिंग करते हैं तो आपको 4000 तक ऑफ मिलता है। इसके साथ साथ पीवीआर पे अगर आप 350 तक की शॉपिंग करते हैं या परचेजिंग करते हैं तो 100 ऑफ मिलता है। इसके अलावा ईज़ माई ट्रिप पे अगर आप होटल बुकिंग या फ़्लाइट बुकिंग करते हैं तो आपको अप टू 1000 तक का डिस्काउंट मिलता है। ईजी डिनर पे आपको 15% तक का डिस्काउंट मिलता है। तो ये इस कार्ड के बेनिफिट्स और मेरे ख्याल से बिगिनिंग लेवल पे इतने सारे बेनिफिट्स सफिशिएंट होते हैं। और मोस्ट ऑफ द टाइम जब आप कोई पे वाला यानी कि कोई annual फ़ी वाला आप credit card लेते हैं तो वो भी इतना बेनिफिट नहीं देता है। अब बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो ये सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगर सैलरीड वालों की बात करें तो सैलरीड वालों की सैलरी मंथली 20,000 होनी चाहिए और सेल्फ एम्प्लॉयड की मंथली इनकम 30,000 होनी चाहिए। अगर एज ग्रुप की बात करते हैं तो 26 से 65 के बीच के एज के ग्रुप के लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि ये beginner के लिए है, यानी कि अगर आपका सिविल स्कोर अभी स्टार्ट नहीं हुआ है या फिर आपका सिविल स्कोर 600 या credit स्कोर 650 प्लस है तो आप credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
इस Credit Card का एक बेनिफिट है कि इस पे कहीं इस Credit Card का एक बेनिफिट है कि यहाँ पे कोई भी फिजिकल वेरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। सिंपली तीन डॉक्यूमेंट आपको रेडी रखना है, आधार कार्ड, पैन कार्ड और इनकम प्रूफ, that means ये सैलरी स्लिप या फिर अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आईटीआर। ओके, अगर ये तीन चीज़ आपके पास है तो आप ऑन कॉल इसको सारा प्रोसेस करवा सकते हैं। अप्लाई करने का सिंपल सा तरीका है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं या फिर इनका इंडसइंड के ऑफिशियल बैंक के वेबसाइट पे भी जाके अप्लाई कर सकते हैं। एज you wish, जैसा आपको कंफर्टेबल लगे आप वैसा कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये video आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए Financial Raj को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।